नमस्कार, मैं हूं राहुल शर्मा, आप देख रहे हैं SPN9NEWS। स्वागत है आप सभी का हमारे इस खास प्रोग्राम में। प्रोग्राम की शुरुआत कर रहे हैं चुनाव से। जी हाँ, अगले साल चुनावों की घड़ियां शुरू होने वाली हैं और चुनाव में हार जीत तो लगी रहती है, लेकिन अगर देखा जाए तो हार और जीत बहुत बड़ी मायने रखती है राजनीतिक पार्टियों के लिए। किसकी जीत होगी, किसकी हार होगी, ये तय हम नहीं कर पाएंगे, ये तय करेगी जनता, क्योंकि जनता जनार्दन है, ये लोकतंत्र है। लोकतंत्र में सभी को वोट देने का अधिकार है और जनता के एक एक वोट की कीमत बहुत होती है। लेकिन हाँ, अगर बात करें तो अब जो जुबानी जंग है वो राजनीतिक पार्टी के नेताओं के बीच शुरू हो चुकी है। दरअसल अगर देखा जाए तो राजनीतिक पार्टी के नेता जिस हद तक बात कर रहे हैं और अपनी अपनी पार्टियों को लेकर बात कर रहे हैं, ये साफ तौर पर नजर आ रहा है कि वो अपनी पार्टी का प्रचार प्रसार कर रहे हैं। आपको बता दें, कांग्रेस पार्टी के वरिष्ठ नेता हरीश रावत का एक बयान सामने आया। उनका कहना है कि आने वाले समय के चुनाव में कांग्रेस बहुत बड़े अंतर से जीत हासिल करेगी। आने वाले समय के चुनाव में कांग्रेस काफी कुछ बदलाव करेगी और इसका फर्क चुनाव पर दिखता नजर आएगा। खैर, ये तो बात की बात है कि कांग्रेस का कितना फर्क देखने को मिलेगा। इसी मुद्दे पर मेरे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं मेरी सहयोगी कशिश। कशिश आपको बताएंगी क्या वाकई में कांग्रेस पार्टी अगर आती है, चुनाव में जीत हासिल करती है तो क्या बदलाव होगा। हालांकि अगर बात करें तो कांग्रेस ने युवाओं पर जोर दिया है और सबसे बड़ी बात है किसानों की बात की, किसान जो हमारे देश का अन्नदाता है। और तो और जनता के जो जुड़े मुद्दे हैं, जमीनी स्तर के मुद्दे, महंगाई, पेट्रोल डीजल की बढ़ती कीमतें, उसको लेकर भी बात कही है। तो कशिश, आपको क्या लग रहा है कि अगर कांग्रेस आती है चुनाव में जीत हासिल करती है तो कांग्रेस के आने से बदलाव होगा या नहीं होगा?
जी। देखिए, मेरे को लगता है कि इस बार शायद कांग्रेस बदलाव लेकर आएगी, क्योंकि आपने देख लिया होगा कि कांग्रेस इस बार बहुत गंदी तरह पिछड़ी है, लेकिन अब कांग्रेस लगातार कहीं ना कहीं अपना काम करती हुई नजर आ रही है। अगर बेरोजगारी की बात की जाए या फिर कोरोना के समय का देख लीजिए आप, वहीं पे बीजेपी ने शायद इतना काम नहीं किया, या बीजेपी के जो कार्यकर्ता है या अन्य लोग, उन्होंने इतना काम नहीं किया जितना बीजेपी जमीनी स्तर पर उतर के काम कर रही थी। तो मेरे को लगता है कि लोगों ने इस बार हकीकत देखी है कि कितना बदलाव आया कांग्रेस पार्टी में, तो उस हकीकत को देखते हुए बदलाव की पूरी पूरी स्थिति रहेगी।
यानी कि अगर कहा जाए तो फिलहाल बदलाव होगा। और सबसे बड़ी बात अगर देखा जाए तो कहीं ना कहीं जनता जो है वो मोदी सरकार से थोड़ी परेशान नजर आ रही है। वापस कशिश के पास चलेंगे। कशिश, अगर बात करें तो साल 2014 के बाद से जिस तरह की स्थितियां रही हैं, महंगाई भी बढ़ी है, युवाओं के सपने भी टूटे हैं, इसके साथ ही साथ बेरोजगारी का आंकड़ा भी बढ़ा है।
जी।
आपको क्या लग रहा है, क्या एक बार फिर जनता मोदी सरकार की तरफ जाएगी? हालांकि अगर बात करें तो चुनाव से पहले बीजेपी हिंदू मुस्लिम की राजनीति करना कभी नहीं बोलती है और धर्म की राजनीति करना जिस हिसाब से बीजेपी करती है, शायद राजनीतिक पार्टी का कोई और नेता या कोई और राजनीतिक पार्टी नहीं करती।
जी।
क्या लग रहा है आपको, जो आने वाले समय के चुनाव हैं, चाहे वो उत्तर प्रदेश का विधानसभा चुनाव हो, पंजाब का विधानसभा चुनाव हो या गुजरात की तरफ चलते हैं वहां पर भी विधानसभा चुनाव है, और साल 2024 तो खैर है ही लोकसभा चुनाव।
हम्म हम्म।
क्या इन चुनाव में एक बार फिर धर्म और जाति का इस्तेमाल कर कर बीजेपी वोट बटोरने की कोशिश करेगी या फिर कांग्रेस जमीनी स्तर के मुद्दों पर पूरी तरह कामयाब हो जाएगी?
देखिए, मेरे को लगता है कि जो बीजेपी पार्टी है वो हमेशा से हिंदू और मुस्लिम का ही अ, गा, राय गाती हुई आई है कि उन्होंने कहा है कि मुस्लिम एक ऐसी कम्युनिटी है जिसको हमेशा से पिछाड़ के रखना चाहिए या अलग रखना चाहिए और हिंदुओं को इम्पोर्टेंस देनी चाहिए। लेकिन कांग्रेस पार्टी ने वो चीज़ नहीं की है। कांग्रेस पार्टी ने हमेशा लोगों को साथ लेकर चलने की बात कही और वो अभी भी यही बात कर रही है। बल्कि बीजेपी ने ये तक किया कि अगर हिंदू लोग हैं तो उनमें भी अलग अलग कम्युनिटीज़ को बांट दिया गया, लेकिन कांग्रेस पार्टी ने ऐसा कुछ नहीं किया है। तो मेरे को लगता है कि ये चीज़ जो है, लोग इस चीज़ को समझ रहे हैं, वो चाहे हिंदू हो, मुस्लिम हो, सिख हो या ईसाई हो, तो वो इस चीज़ को समझ रहे हैं कि जो हमारा देश है उसमें सब लोगों को एक साथ मिलके ही, एक गुट में ही काम करना चाहिए, एक साथ रहना चाहिए, जो कांग्रेस पार्टी पूरी तरीके से करेगी।
यानी कि अगर बात करें तो फिलहाल बदलाव होने चाहिए, बदलाव होना जरूरी भी है। अगर बदलाव नहीं होगा तो स्थितियां वैसी की वैसी रहेंगी और हालात वैसे के वैसे रहेंगे। हालांकि अगर देखा जाए तो जनता का झुकाव कांग्रेस की तरफ ऐसे ही नहीं हो रहा है, जनता का झुकाव कांग्रेस की तरफ हो रहा है, तो इसके बहुत बड़े सियासी संकेत मिल रहे हैं। और मेरी सहयोगी जिन्होंने बताया कि किस हिसाब से बदलाव जरूरी भी है। अगर बात करें तो कशिश, जिस हिसाब से बीजेपी जो है इस वक्त काफी मोर्चों पर घिर चुकी है, क्योंकि अगर बात कर रहे हैं तो बीजेपी ये सोच रही है कि चुनाव में जनता को इस बार कैसे एक बार फिर बरगलाया जाए, लेकिन अब जनता काफी हद तक तस्वीरों को देख चुकी है, जनता काफी हद तक सच्चाई को समझ रही है।
जी जी।
क्या लग रहा है आपको, क्या जनता एक बार फिर बीजेपी के बहकावे में आ जाएगी या बीजेपी कुछ ऐसी रणनीति बनाएगी जिसका फायदा जो है वो उन्हें मिलेगा?
देखिए, रणनीति तो लगातार बनाई जा रही है और रणनीति है ही बनाई जा रही है और काम नहीं किया जा रहा है कुछ भी बीजेपी की तरफ से। सबसे बड़ा मुद्दा मैं आपको बता दूं जो रहेगा वो किसान आंदोलन का रहेगा, क्योंकि हम लोग पेट भरते हैं और पेट भरने के लिए हमें अनाज चाहिए और किसान हमारे अनाज देवता है। उन वो रोड पे बैठे हुए इतने टाइम से, लगभग नौ महीने का समय उनको हो गया है, उनके लिए कुछ नहीं किया जा रहा है। तो मेरे जैसा कोई आम इंसान हो या कोई भी हो तो वो सबसे पहले यही मुद्दा उठाएगा कि आप जब उनके लिए कुछ नहीं कर सकते हैं केंद्रीय सरकार होके, तो आप हम लोगों के लिए क्या करेंगे। लेकिन भाई जो कांग्रेस पार्टी की अगर मैं बात करूं तो वो लगातार उनके साथ जुड़ी हुई है, उनकी मदद करने के लिए उन्होंने कहा है कि हम अभी भी आप लोगों के साथ हैं और आने वाले समय में हम रहे ना रहे हम तब भी आपके साथ रहेंगे।
यानी कि अगर बात करें तो कांग्रेस पार्टी ने शुरू से ही बात की है युवाओं के सपनों की, शुरू से बात की है किसानों की। किसान देश का अन्नदाता, हमारे देश को कृषि प्रधान देश भी कहा जाता है, क्योंकि हमारे देश में तमाम तरह से फसलें उगती हैं, तमाम तरह से अनाज उगते हैं। तो ऐसे में सबसे बड़ी बात है कि किसान आंदोलन का मुद्दा बहुत बड़ा रहेगा, प्रमुख मुद्दा रहेगा।
जी।
इसका जो फर्क है वो विधानसभा चुनाव में भी पड़ेगा और लोकसभा चुनाव की तरफ भी पड़ेगा। लेकिन अगर बात कर लेते हैं कशिश, जिस हिसाब से कांग्रेस पार्टी में बड़े स्तर पर देखिए फेरबदल हो रहे हैं, पार्टी ने अब शुरू कर दिया है युवा नेताओं को अपने साथ शामिल करना। लेकिन अगर बात करें तो फिलहाल कांग्रेस पार्टी की जो प्रमुख हैं सोनिया गांधी, राहुल और प्रियंका, क्या लग रहा है आपको आने वाले समय में जिस हिसाब से युवाओं को मौका दिया जा रहा है, क्या राहुल और प्रियंका ही अब बड़े स्तर पर जिम्मेदारी संभालेंगे और क्या सोनिया गांधी जो है काफी हद तक पीछे हटती नजर आएंगी? क्योंकि सोनिया गांधी जो है उनका स्वास्थ्य भी जो है अब उतना अच्छा नहीं रहता है, स्वास्थ्य उनका खराब रहता है और चुनाव में भाग दौड़ करना उसके लिए बहुत एनर्जी चाहिए होती है।
जी जी।
तो क्या लग रहा है आपको, क्या अब सोनिया गांधी जो है वो राहुल और प्रियंका को ही जिम्मेदारी सौंपकर आगे जो है राजनीति से कहीं ना कहीं किनारे होने की कोशिश करेंगी?
देखिए, मैं तो सबसे पहले बात कर रही हूँ युवाओं के लिए, ठीक है? तो युवाओं का, युवाओं चेहरा अगर मतलब युवा के चेहरे दिखाई देंगे और जगह जगह पे युवा खड़े होंगे इस बार चुनावों में, तो इस चीज़ का काफ़ी ज़्यादा फायदा कांग्रेस पार्टी को होगा, पहली चीज़। दूसरी ये कि अगर सोनिया गांधी इस बार जिम्मेदारियां ना संभाल के rahul gandhi और priyanka gandhi संभालते हैं तो वो भी एक युवा चेहरे में ही नजर आते हैं, तो उसका काफ़ी ज़्यादा असर देखने को मिलेगा। जिम्मेदारियां लेकिन काफ़ी बढ़ जाएगी इन लोगों पर, लेकिन मेरे को लगता है कि उस जिम्मेदारियों से जो बागडोर है, जो पूरे देश की जो सत्ता है वो इनके हाथों में आती हुई नजर आएगी। इस चीज के लिए कोई दो बात नहीं कही जा सकती। बीजेपी को इसका काफी नुकसान होगा और कांग्रेस को इस चीज का काफी फायदा होगा।
यानी कि कांग्रेस को इस बात का बेहद ज्यादा फायदा होगा। और सबसे बड़ी बात अगर देखा जाए तो कांग्रेस अब कर रही है जमीनी स्तर के मुद्दों को उठाने का काम, यानी कि जनता की आवाज बन रही है, युवाओं के सपनों की आवाज बन रही है और तो और जिस हिसाब से बात कर रही है ये बताता है कि वाकई में आने वाला जो समय है वो बदलाव की ओर दिख रहा है। और अब बीजेपी नेताओं के माथे से पसीने छूट रहे हैं। मेरी सहयोगी कशिश जुड़ी थी, उनका बहुत बहुत धन्यवाद कि उन्होंने अपना कीमती समय निकालकर अपनी राय रखी। और आज के लिए इस प्रोग्राम में इतना ही, आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए इजाजत दीजिए, नमस्कार।